नमस्कार, YouTube channel anuniverse22 में आपका स्वागत है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की जानकारी और उसका नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलता रहे जब भी हम Mechanical Engineering टॉपिक से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करें। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे AIR COOLING SYSTEM क्या है। सबसे पहले इसके इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, फिर इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में, फिर वर्किंग के बारे में, और उसके बाद एडवांटेज, डिसएडवांटेज और इस सिस्टम की क्या-क्या एप्लीकेशन है उसके बारे में। तो जैसे इसके नाम में ही पता है कि AIR COOLING SYSTEM, कि ये एक ऐसा सिस्टम है जिसको कूलिंग पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं और जिसमें जो कूलिंग मीडियम है उसको हवा का और एयर का यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले जो कूलिंग सिस्टम है उसकी IC इंजन्स के अंदर ज़रूरत क्यों पड़ी, इसका जानना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमें ज़्यादा वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी की ज़रूरत हो, उसकी रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए हमें कूलिंग करनी पड़ेगी। दूसरा, अगर हमें प्रॉपर कम्बशन करना है फ्यूल का तो उसके लिए भी हमें कूलिंग की रिक्वायरमेंट होगी। और तीसरा कि हमें अगर मैकेनिकल ऑपरेशन और रिलायबिलिटी चाहिए तो इसके लिए भी कूलिंग की रिक्वायरमेंट होगी। अगर मैं एसआई इंजन की बात करूं, एसआई इंजन जो स्पार्क इग्निशन इंजन होते हैं, जैसे पेट्रोल इंजन है, उसमें हम कूलिंग इसलिए प्रयोग करते हैं ताकि प्री इग्निशन और नॉक को अवॉइड किया जा सके, और इसलिए भी प्रयोग करते हैं ताकि ओवरऑल वर्किंग टेम्परेचर को मेंटेन किया जा सके सफिशिएंट हीट को रिमूव करके। और इसके लिए सबसे पहले जो कूलिंग है वो मेनली दो टाइप्स की होती है, एक होती है DIRECT COOLING SYSTEM और एक होता है indirect cooling system. Direct cooling system को AIR COOLING SYSTEM कहते हैं और INDIRECT COOLING SYSTEM को LIQUID COOLING SYSTEM कहते हैं। तो आज इस वीडियो में हम DIRECT COOLING SYSTEM मतलब AIR COOLING SYSTEM के बारे में बात करेंगे। इस कूलिंग सिस्टम में जैसे मैं पहले ही बताया कि एयर को एक कूलिंग मीडियम की तरह यूज़ करते हैं और इसको मेनली जो स्मॉल कैपेसिटी इंजन होते हैं, जैसे मोटरसाइकिल का इंजन है, स्कूटर का इंजन है, और जो एविएशन इंजन होते हैं, जो मेनली एरो इंजन्स भी उनको कहते हैं, उनको मेनली हम यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे AIR COOLING SYSTEM का यूज़ करते हैं। और जब मैं इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करता हूँ कि इस सिस्टम की पूरी है जो उसका कंस्ट्रक्शन क्या है, जैसे हम डायग्राम में देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक सिलेंडर लगा हुआ है, इस सिलेंडर में पिस्टन की मूवमेंट होती है, और यहाँ ये इसके बाहर जो इसका एक्सटर्नल सरफेस है, जो बाहरी सतह है, यहाँ पे फिन्स लगी हुई हैं।
ये कंबशन चैम्बर है यहाँ पे, और यहाँ पे दो वाल्व हैं, एक इनलेट वाल्व है और दूसरा एग्जॉस्ट वाल्व है। और अगर इस डायग्राम को हम देखें, यहाँ पे जो ज़्यादा जो फिन्स प्रोवाइड की गई हैं वो ज़्यादा फिन्स प्रोवाइड की गई हैं एग्जॉस्ट वाल्व के पास और कंबशन चैम्बर के पास, क्योंकि यहाँ पे जो ज़्यादा टेम्परेचर है यहाँ प्रोड्यूस होने की पूरी संभावना होती है और इसको अवॉइड करने के लिए ही और इसको रिमूव करने के लिए यहाँ पे ज़्यादा फिन्स का यूज़ किया जाता है। लेकिन मैं बात करूँ कि जो इंजन सिलेंडर की जो एक्सटर्नल सरफेस है, जो बाहरी सतह है, यहाँ जो एयर फ्लो है जो रिक्वायर्ड हीट को रिमूव करने के लिए यूज़ करते हैं, उस पर ही AIR COOLING इंजन वो डिपेंड करते हैं। और कितनी मात्रा में या कितनी अमाउंट में हीट को रिमूव करना है वह डिपेंड करता है कि सिलेंडर की जो बाहरी जो सतह है, बाहरी जो इसका सरफेस है, वो हवा के कितने कांटेक्ट में है और जो हवा है उसका मास फ्लो रेट कितना है, इस पे डिपेंड करता है। और हवा और सिलेंडर के बीच टेम्परेचर डिफरेंस कितना है, इस पे डिपेंड करता है। और जो मेटल है उसकी कंडक्टिविटी क्या है, इस पे डिपेंड करते हैं। कुछ ऐसे फैक्टर हैं जिस पे ये चीज़ें डिपेंड करती हैं। उसके बाद जो एयर कूल्ड इंजन है या एयर कूल्ड जो सिस्टम है, इंजन की मैं बात करूं, उनका जो हीट ट्रांसफ़र कोफिशिएंट है उसको वैसे वो नॉर्मली कम होता है, लेकिन उसको दो तरीकों से बढ़ाया जा सकता है। पहला तरीका ये है कि उस सिस्टम के, उस इंजन के अक्रॉस जो हवा है उसको फोर्सली, उस इंजन को फोर्सली फ्लो किया जाए, उस हवा को इंजन पर फोर्सली फ्लो किया जाए, मतलब कह सकते हैं कि हवा का फोर्स्ड सर्कुलेशन हो। तो इससे भी जैसा हम एरो इंजन्स में करते हैं, जो एयरक्राफ्ट इंजन होते हैं, वहाँ पे फोर्स्ड सर्कुलेशन है। और AIR COOLING जो फोर्स्ड सर्कुलेशन के साथ करते हैं उसका जो हीट ट्रांसफ़र कोफिशिएंट है वो वाटर COOLING SYSTEM से उससे कम ही रहता है। और दूसरा तरीका है, अगर जो ये जो सिलेंडर का जो सरफेस है यहाँ पे अगर हमें हीट ट्रांसफ़र रेट को बढ़ाना है, उसके लिए हम जो सरफेस एरिया है उसको बढ़ाकर उसको इंक्रीज़ कर दिया जाए तो ऐसी पॉसिबिलिटी है कि ज़्यादा हीट ट्रांसफ़र रेट होगा। और ऐसा करने के लिए हम इसके आसपास जो फिन्स हैं उनको लगा सकते हैं। मतलब कि जो फिन्स प्रोवाइड करने का मेन रीज़न है कि सरफेस एरिया बढ़ जाए, और सरफेस एरिया बढ़ने से क्या होगा कि जो हीट ट्रांसफ़र रेट है वो भी बढ़ जाएगा। और यह माना गया है कि जो फिन को जो यूज़ किया गया है इन इंजन्स पे, फिन के यूज़ करने से जो हीट ट्रांसफ़र रेट है वो पाँच से दस गुना बढ़ जाता है पहले के मुकाबले। मतलब कि बिना फिन्स के जो हीट ट्रांसफ़र रेट है और फिन के साथ जो हीट ट्रांसफ़र रेट है उसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है।
और मैं डायग्राम में अगर देखूं कि इसके जो मेन कंपोनेंट्स मैं बात ही कर चुका हूं, cylinder, combustion chamber, inlet valve, exhaust valve और फिन्स होते हैं। और इसके अंदर ये जो सिलेंडर है या ये जो सिलेंडर है और जो सिलेंडर हेड है, सिलेंडर हेड के साथ ही जो फिन्स हैं वो इंटीग्रेटेड इंटीग्रल कास्टेड होती हैं। और कई बार ऐसा होता है कि जो सिलेंडर ब्लॉक होता है उसके साथ इनको अलग से सेपरेटली इनको अलग से फिक्स भी किया जाता है। अब दो तरीके हैं, अगर फिन्स को कास्ट किया गया है, इंटीग्रल कास्टेड फिन है, तब फिन्स की जो संख्या होती है वो पर सेंटीमीटर में दो से तीन तक होती है। अगर मशीन्ड जो फिन्स हैं तो उस केस में पर सेंटीमीटर पर चार से पाँच सेंट पाँच फिन्स के बीच में होता है। और जो ये जो फिन्स होती हैं इनकी जो हाइट है वो डिपेंड करती है कि जो मैन्युफैक्चरिंग का जो प्रोसेस है उसको क्या यूज़ किया है उस पर डिपेंड करता है, और जो मटेरियल किस टाइप का है उस पर डिपेंड करता है फिन्स की हाइट है जो। और नॉर्मली जो फिन की हाइट है वो दो से पाँच सेंटीमीटर के बीच यूज़ करते हैं, और दो फिन के बीच जो स्पेस है उसकी जो लिमिट है वो दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर तक हो सकती है। उसके बाद AIR COOLING SYSTEM है, इसकी कुछ एडवांटेज हैं और कह सकते हैं कि इसकी कुछ खूबियां हैं। तो वो खूबियां क्या हैं उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले ये जो सिस्टम है इसका जो डिज़ाइन है, जैसे हमें देख इसको देख पा रहे हैं, इसका डिज़ाइन काफ़ी सिंपल है और यह ज़्यादा महंगा भी नहीं है, मतलब कि ये ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। और दूसरी बात, अगर हमारे पास मल्टी सिलेंडर इंजन है तो उसमें क्या है कि जो प्रत्येक सिलेंडर है उसको हम अलग कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर कोई भी कॉमन कूलिंग सिस्टम नहीं होता और एक्सीडेंट के केस में इसको हम सेपरेटली किसी भी जो सिलेंडर है उसको हम सेपरेटली उसको रिन्यू कर सकते हैं, उसको बदलना आसान है। और इस पूरे सिस्टम में कूलेंट की लीकेज का कोई भी खतरा नहीं है, क्योंकि इसमें जो मीडियम है हमारा वो एयर हमारा कूलिंग मीडियम है। और इस सिस्टम के अंदर फ्रीजिंग की भी कोई समस्या नहीं है, क्योंकि ये जो समस्या है वाटर कूलिंग सिस्टम में होती है, क्योंकि उसमें जो वाटर है वो फ्रीज हो जाता है। और इसी वजह से इसको हम जो ठंडा मौसम है, ठंडे मौसम में भी इसको प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कूलेंट के फ्रिज की कोई समस्या नहीं है। दूसरी बात, इसके अंदर रेडिएटर, हेडर और पाइपिंग कनेक्टिंग की किसी भी तरह की कोई ज़रूरत नहीं है और इन पार्ट्स की एब्सेंस की वजह से इसका जो वज़न है वो काफ़ी कम है और ये काफ़ी लाइट है। लेकिन इतनी सारी खूबियाँ होने के बावजूद इस सिस्टम के अंदर कुछ खामियां भी हैं, और वो खामियां किस प्रकार से हैं। सबसे पहले इसमें अगर हमें फोर्स्ड सर्कुलेशन चाहिए कि हवा का जो अमाउंट है वो बढ़ानी है फोर्स सर्कुलेशन से, तो उस केस में जो कूलिंग फ़ैन है उसको चलाने के लिए ज़्यादा पावर की ज़रूरत होती है। दूसरी बात, इसमें जो इंजन है उसकी जो पावर आउटपुट है वो काफ़ी कम रहती है और कुछ कंडीशंस में क्या होता है, ये जो फिन्स इसके ऊपर लगी हैं ये वाइब्रेट करना शुरू कर देती हैं और जिसकी वजह से कुछ जो नॉइस है वो क्रिएट होती है, वो अनअवॉइडेबल होती है। और दूसरा है कि इसमें जो टेम्परेचर है वो इंजन पर वो ज़्यादा ही रहता है, वो टेम्परेचर कम नहीं होता। तो ये कुछ इसकी खामियां थी, लेकिन इसके बावजूद भी ही इसको मोटरसाइकिल इंजन में, स्कूटर इंजन में, एरो इंजन में, एविएशन इंजन में वो यूज़ करते हैं। मतलब कि कह सकते हैं कि बाइक, स्कूटर और एरो इंजन में जो भी कूलिंग सिस्टम होता है वो एयर कूल्ड सिस्टम होता है। लेकिन जो स्टेशनरी और ऑटोमोबाइल इंजन होते हैं वहाँ पे LIQUID COOLING SYSTEM का यूज़ करते हैं। सो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में डिस्कस किया कि AIR COOLING SYSTEM क्या है, इसकी कंस्ट्रक्शन क्या है, इसकी एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है और इसकी एप्लीकेशंस क्या हैं। हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे LIQUID COOLING SYSTEM के बारे में, जो INDIRECT COOLING SYSTEM होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं फेसबुक पे, ट्विटर पे, व्हाट्सएप पे अपने फ्रेंड्स के साथ, स्टूडेंट के साथ। और anuniverse22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन और एनकरेजमेंट मिलता है और जिससे हम अपने काम को और बेहतर तरीके से करने की कोशिश करते हैं। Thanks for watching, have a nice day.